के असलाम जीकुम दोस्तों इस सटाइब को देखने के लिए आप एंद तक मेरे साथ रहेगा तो सेंटर पार्ट किया हमने संटर पार्ट का भी हमने त्री पार्ट किये और लैट और साइड पार्ट को हमने डिवाइट करके तो यह दिखें इस तरह उपर नीचे बालों को कर बाला से थोड़े भाल वाले पार्ट के साथ अटैब्ट कर देना है। और इसको फिर ऊपर लाके तो इस साइड वाले स्टप को राके दूसी साइड से में नीचे से इस तरह लाके तो इसको एक गिरा की शिर्प दे देना है। इस तरह हमने गिराते तरह इसको हमने थोड़ा सा खीच लिया, उसके बाद हमने फिर सेंटर पार्ट में से थोड़े से बाल फिर लिये और उदर से भी हमने बाल ले लिये और दोबारा हमने इस तक्निक को इसी तरह दर द रकें यह सारे हमने जो तक्निक है इसी तरह करते जाना है और इस ब्रेट को सेंटर इस तरह रेडी कर लेँदा चलेजी अब सेंटर से हमाई जो प्रेट है वो रेड़ी हो गई है इसको हमने कर लिया है ड़ और यहां पे अब हम इसको करेंगे लॉक अब हम राइट साट पर आते हैं सेम उसी तकनीक के साथ राइट और लव्ट से इसी तरह उपर से नीचे नीचे से उपर निकाल के बालों को हमने गिरा की शेप देनी है और फिर इसी तरह गिरा देते जाना है और इस ब्रेट को हमने इसी तरह एंट तक बनाते जाना है उमीद है आपको इस टेक्नीकी बहुत ही असान इर्फास में समझ आ गई होगी इसको भी हमने डन कर लिया अब हम जाएंगे लेप साइट पर लेप साइट से भी हमें इसी तरह त्री पार्ट की है सेंटर पार्ट हमने थोड़ा रखना है और साइटों से हमने थोड़ा से बाग थोड़े से भारीक लेने हैं और इसी तरह साइट से उपर उपर से बहुत दूसी सरा आके तो हमने इसको क्रियेट कर लेना है यह वाली भी हमने एगडी कर ली मेरे इस टैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा लाइक कर दिजिएगा और बेल आइकन पे प्रेस कर दिजिएगा ताके आने वाली वीडियो मेरी आप तक पहुंच सके यह देखें यह हमाई जो ब्रेट है यह रेडी हो गई है यह कॉलिज गोइंग, स्क्योर गोइंग बच्चियों के लिए है पार्टी में भी आप करके जा सकते हैं मिलते हैं नेक्स नुडियो में लापस